नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है उनतीस जून, बुधवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मंगलवार को एसएमएस स्टेडियम के पास स्थित यूथ हॉस्टल में युवाओं को एक ही छत के नीचे तमाम सुविधाएँ देने के लिए आज राजीव गांधी युवा एक्सीलेंस सेंटर का शिलान्यास किया। चार करोड़ अट्ठाईस लाख की लागत से करीब आठ महीने में सेंटर बनकर तैयार होगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने वैदिक मंत्रोच्चार के बीच शिलान्यास किया। इस दौरान शिलान्यास समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बड़ी घोषणा भी की। सीएम गहलोत ने कहा कि युवाओं को ध्यान में रखकर सरकार ने पहले भी कई बड़े फैसले लिए हैं और अब उनका प्रयास रहेगा कि प्रदेश का अगला बजट युवा केंद्रित हो। सीएम अशोक गहलोत ने कहा कि राजस्थान में इस बार सबसे ज़्यादा कॉलेज हमारी सरकार में खोले गए हैं। राजस्थान देश में ऐसा पहला राज्य है जहां पर पूरी जनता का 10 लाख तक का बीमा कर दिया गया है। लीवर, किडनी ट्रांसप्लांट जैसी गंभीर बीमारियों का इलाज का खर्च भी राज्य सरकार उठाएगी। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 में डेढ़ साल का वक्त बचा है। कांग्रेस और भाजपा दोनों ही पार्टियां चुनावी मोड पर आ गई हैं। नेताओं को भी चुनाव के चक्कर में अपना विधानसभा क्षेत्र याद आने लगा है। प्रदेश के ज़्यादातर नेता अपने अपने विधानसभा क्षेत्र का चक्कर लगाकर जनता की नब्ज टटोल रहे हैं। इसमें मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे भी शामिल हैं। बड़े नेताओं की बात करें तो भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया इन दिनों अपने विधानसभा क्षेत्र आमेर के दौरे पर हैं। पूनिया ने आमेर विधानसभा क्षेत्र में जनता के बीच जाकर जनसंवाद करके लोगों की समस्याओं को जाना है। पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे पिछले दिनों दो दिन तक झालावाड़ विधानसभा क्षेत्र में रही। यहां उन्होंने कार्यकर्ता और आमजन से मुलाकात की। उन्होंने विधायक सांसद आपके वार्ड कार्यक्रम में हिस्सा लिया। राजस्थान में विधायकों के गलत आचरण की शिकायतों के लिए विधानसभा में गठित की गई सदाचार समिति सिर्फ कागजों में ही बनकर रह गई है। सात साल पहले पहली बार ये सोचकर समिति का गठन किया गया था कि विधायक के आचरण को लेकर मिली शिकायतों की जांच की जाएगी और यदि विधायक दोषी पाया गया तो उस पर कार्रवाई भी होगी, लेकिन कमेटी की हालत यह है कि आज तक एक भी मामला इस कमेटी को नहीं सौंपा गया। ना तो विधानसभा अध्यक्ष और ना ही जनता में से किसी ने इस समिति को विधायकों की शिकायत की है। विधायकों के सदन और सदन के बाहर आचरण की शिकायतों के लिए इस कमेटी का गठन किया गया था। वर्तमान में इस कमेटी का अध्यक्ष पूर्व विधानसभा अध्यक्ष और कांग्रेस विधायक दीपेंद्र सिंह शेखावत को बना रखा है। राजस्थान के सीकर जिले के नीम का थाना में प्रशासन की टीम ने फर्जी मतदाता पहचान पत्र बनाते ई मित्र संचालक को पकड़ा है। आरोपी छावनी में कोर्ट के पास ही Tanwar computer and e Mitra kiosk के नाम से केंद्र चला रहा था, जहां अनाधिकृत पोर्टल से फर्जी मतदाता पहचान पत्र व उसके जरिए अन्य दस्तावेज तैयार कर रहा था। कंप्यूटर जब्त करने व दस्तावेजों को सीज करने के साथ एसडीएम ब्रजेश कुमार ने आरोपी के खिलाफ कोतवाली पुलिस थाने में मामला दर्ज करवाया है, जिसके आधार पर पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है।
राजस्थान के सरकारी निजी कॉलेज में पॉलीथीन और प्लास्टिक के डिस्पोजल गिलास कप एक जुलाई से बंद होंगे। कॉलेज शिक्षा निदेशालय ने सभी प्राचार्यों की इसकी तैयारियों में जुटने के निर्देश दिए हैं। कई कॉलेज में स्पेशल टास्क फोर्स का गठन किया गया है। कॉलेजों ने एक जुलाई से पोस्टर बैनर लगाने, जागरूकता अभियान चलाने की योजना बनाई है ताकि कैंपस को धीरे धीरे प्लास्टिक मुक्त किया जा सके। एनजीटी की गाइडलाइन के अनुसार केंद्र सरकार ने देश में एक जुलाई से सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। इनमें आमतौर पर काम आने वाले पॉलीथिन और प्लास्टिक के डिस्पोजल गिलास जैसे आइटम शामिल हैं। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने जयपुर में पटवारी को चार हजार रुपये की रिश्वत लेने के मामले में गिरफ्तार किया है। एसीबी अब उसके आवास और अन्य ठिकानों की तलाशी ले रही है। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के डीजी बीएस सोनी ने बताया कि एसीबी की जयपुर नगर चतुर्थ इकाई को परिवादी ने शिकायत दी थी, जिसमें बताया था कि भूमि का नामांतरण खोलने और तारबंदी योजना के तहत नक्शा ट्रेस करने के एवज में पटवारी जगदीश प्रसाद बैरवा रिश्वत मांग रहा है। राजस्थान में अगले 24 घंटे के भीतर मानसून की झमाझम बारिश होने की संभावना है। इससे पहले ही उदयपुर और कोटा संभाग के कुछ इलाकों में अच्छी बारिश के समीकरण बन गए हैं और रात तक बारिश होगी। उधर पूर्वी व दक्षिणी राजस्थान के इलाकों में उनतीस जून से दो जुलाई तक भारी से अति भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। हालांकि पश्चिमी राजस्थान में मध्यम दर्जे की बारिश होगी और तेज हवाओं का जोर रहेगा। कुछ एक स्थानों पर एक जुलाई को भारी बारिश हो सकती है। राजस्थान में संचालित 345 नर्सिंग शिक्षण संस्थानों में से 275 से अधिक की मान्यता पर संकट खड़ा हो गया है। राज्य सरकार की नई नीति के बाद 100 बेड का अस्पताल संचालित करने वाला ट्रस्ट या अस्पताल ही आवेदन कर पाएंगे। दूसरे ट्रस्ट के अस्पताल को स्वयं से जोड़कर मान्यता हासिल करने का विकल्प अब समाप्त कर दिया गया है। अस्पताल स्वयं आवेदन करेंगे तो इनके आधार पर पहले से चल रहे दूसरे संस्थानों की मान्यता स्वतः ही समाप्त हो जाएगी। इन प्रावधानों से जहां छोटे ट्रस्ट दौड़ से बाहर हो जाएंगे, वहीं बड़े अस्पताल समूहों की चांदी होगी। केंद्र सरकार की ओर से मार्च 2021 में जारी अधिसूचना के अनुसार कोई भी अस्पताल एक से अधिक नर्सिंग संस्थान से नहीं जुड़ सकता। भारतीय संसद भवन परिसर में उत्पात मचाने वाले बंदरों को भगाने के लिए चार लोगों को नियुक्त किया गया है। ये लंगूर की आवाज़ निकालकर एवं अन्य उपायों से बंदरों को भगाएंगे। संसद सुरक्षा सेवा के परिपत्र के मुताबिक संसद परिसर में बंदरों की अक्सर मौजूदगी देखी गई है। बंदरों के उत्पात को नियंत्रित करने के लिए चार लोगों की सेवाएं ली जाएंगी। पहले बंदरों को भगाने के लिए लंगूर को रखा जाता था, लेकिन अब इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। कोरोना के मामले कम होने से ट्रेनों में सामान्य टिकट की सुविधा भी पटरी पर लौटने लगी है। दिल्ली जयपुर रूट पर अधिकांश ट्रेनों में सामान्य टिकट की व्यवस्था बहाल कर दी गई है। यात्री बुकिंग विंडो से टिकट प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल अलवर से जयपुर जाने के लिए सभी ट्रेनों में सामान्य टिकट मिल रहे हैं। वहीं दिल्ली की तरफ जाने के लिए फिलहाल अहमदाबाद पुरानी दिल्ली के बीच चलने वाली आश्रम सुपरफास्ट, भुज बरेली योगा एक्सप्रेस में रिजर्वेशन कराना पड़ रहा है। जानकारी के अनुसार इन ट्रेनों में 2 जुलाई से सामान्य टिकट की सुविधा शुरू होने जा रही है। पुरानी दिल्ली अहमदाबाद आश्रम सुपरफास्ट एक्सप्रेस में 19 जून से शुरू कर दी गई है। रेलवे की ओर से सभी ट्रेनों में सामान्य टिकट की सुविधा शुरू कर दी गई है। जिन ट्रेनों में पहले से बुकिंग की गई थी, उनमें बुकिंग की तारीख बीतने के बाद सामान्य टिकट की सुविधा दी जा रही है।
अजमेर विद्युत वितरण निगम ने बिजली चोरों के खिलाफ चलाए जा रहे विशेष सतर्कता अभियान के तहत सत्रह हज़ार आठ सौ अड़तीस जगहों पर छापा मारा। इनमें दो हज़ार चार सौ सोलह जगहों पर बिजली चोरी तथा छह सौ बावन जगहों पर बिजली के दुरुपयोग के मामले सामने आए। इन सभी पर कुल पाँच करोड़ पिचासी लाख रुपए जुर्माना लगाया गया है। अजमेर विद्युत वितरण निगम के प्रबंध निदेशक एन एस निर्वाण ने बताया कि निगम की ओ एन एम और विजिलेंस टीम के अलावा मीटर एंड प्रोटेक्शन शाखा, प्रोजेक्ट विंग और स्टोर विंग के अभियंताओं को भी सतर्कता जांच करने के लिए निर्देशित किया गया है। राजस्थान में सांख्यिकी अधिकारी समीक्षा परीक्षा 2021 के तहत विचारित सूची में शामिल अभ्यर्थियों की काउंसलिंग उनतीस और 30 जून को राजस्थान लोक सेवा आयोग में होगी। सचिव एच एल अटल ने बताया कि उनतीस जून को रोल नंबर एक लाख छः से एक लाख छः हज़ार पचानवे और तीस जून को रोल नंबर एक लाख छः हज़ार एक सौ उन्नीस से एक लाख बारह हज़ार एक सौ तीन तक के अभ्यर्थियों की काउंसलिंग होगी। काउंसलिंग सुबह और शाम के सत्र में होगी। आयोग ने सांख्यिकी अधिकारी समीक्षा परीक्षा के तहत एक जून को पात्रता की जांच के लिए दो सौ बासठ अभ्यर्थियों की विचारित सूची जारी की थी। पात्रता जांच विज्ञापन की शर्तों नियमों के अनुसार की जाएगी। गांधी शांति प्रतिष्ठान नई दिल्ली के अध्यक्ष कुमार प्रशांत ने मंगलवार को जयपुर के सेंट्रल पार्क में निर्माणाधीन महात्मा गांधी दर्शन संग्रहालय का निरीक्षण किया। उन्होंने जेडीसी रवि जैन से संग्रहालय के निर्माण कार्य की जानकारी ली। इस दौरान उन्होंने तय समय में संग्रहालय का काम पूरा करने की बात कही। इस दौरान जेडीए के अन्य अधिकारी भी मौजूद रहे। अध्यक्ष कुमार प्रशांत ने इससे एक दिन पहले महात्मा गांधी दर्शन संग्रहालय को लेकर अधिकारियों के साथ बैठक ली। पाली के पूर्व विधायक भीमराज भाटी के नाम से बनी फेसबुक पेज की आईडी को टैग करते हुए एक यूजर बिपेश कुमार ने हथियारों के फोटो के साथ पोस्टर शेयर की। इसमें लिखा कि किसी को हथियार चाहिए तो उससे संपर्क करें। सोमवार को इसकी सूचना मिलने पर पूर्व विधायक ने पुलिस को सूचना दी। पुलिस फोटो व पोस्ट शेयर करने वाले आरोपी के बारे में पता लगा रही है। जानकारी के अनुसार पूर्व विधायक भीमराज भाटी के समर्थक दिनेश पवार ने आपका साथ मेरी ताकत पूर्व विधायक भीमराज भाटी के नाम से फेसबुक पर एक पेज बना रखा है। इसमें साढ़े पाँच हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। इस पेज पर बिपेश कुमार नाम के किसी यूजर ने दो देशी पिस्टल के फोटो अपलोड किए हैं। खर्चों के जुगाड़ और पुराना कर्ज चुकाने के लिए कर्ज का बढ़ता भार चिंता की लकीरें बढ़ा रहा है। वहीं शिक्षा, स्वास्थ्य और सामाजिक सुरक्षा पर बढ़ता खर्च और परिसंपत्ति निर्माण के लिए पूंजीगत खर्च पर जोर प्रदेश का वित्तीय प्रबंधन पटरी पर आने का संकेत दे रहा है। राज्यों की घाटे वाली अर्थव्यवस्था पर रिजर्व बैंक की ताज़ा रिपोर्ट माथे पर पसीना लाने वाली है, जिसमें राजस्थान भी शामिल है। कर्ज भार बढ़ने का एक कारण पिछली सरकार के समय विद्युत वितरण कंपनियों को बचाने के लिए केंद्र की उदय योजना के तहत लिया गया उधार भी बताया जा रहा है। अब तक उदय योजना की कर्ज की जितनी मूल राशि चुकाई गई है, ब्याज भुगतान की राशि भी उससे थोड़ी ही कम है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।